Hello students, welcome once again to English classes U P board. Students, आज की वीडियो में हम स्टडी कर रहे हैं class 10th के supplementary सिलेबस से lesson number 2 The Thief's Story के Long_Question_Answers को। Question number 1 is how Anil plays a vital role for changing views of Hari Singh towards life. किस प्रकार अनिल ने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई हरि सिंह के जीवन के प्रति विचारों को बदलने में। एग्जाम में ये क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता है, कैरेक्टर स्केच ऑफ अनिल, या फिर what kind of a person Anil was. After knowing the truth about Hari Singh, why did he keep Hari Singh again to work for him? किस प्रकार का व्यक्ति था अनिल, और सच जानने के बाद हरि सिंह के बारे में कि वह एक चोर है और उसने उसके रुपए चुराए थे, उसने हरि सिंह को काम पर दोबारा क्यों रख लिया? ये तीनों क्वेश्चन एक ही चीज को बताते हैं कि अनिल का कैरेक्टर किस प्रकार का था और उसने हरि सिंह को किस प्रकार से प्रभावित किया। तो उन दोनों के रिलेशन को डिस्क्राइब करते हुए हम मेनली अनिल के कैरेक्टर के बारे में बताएंगे। इस क्वेश्चन के आंसर में हम लिखेंगे Anil is the second main character of the story. Anil इस कहानी का दूसरा मुख्य चरित्र है और कहानी का नाम है The Thief's Story. A gentle, educated and kind man, एक सज्जन, पढ़ा लिखा और दयालु व्यक्ति। इस तरह की हेडिंग डालकर हम अनिल के बारे में बताएंगे, जैसा कि क्वेश्चन में पूछा गया था कि अनिल किस प्रकार का व्यक्ति है। Anil was 25 years old writer who wrote for magazines and earn for his living. Anil एक 25 वर्ष का लेखक है जो मैगजीन्स के लिए लिखता है और अपनी जीविका कमाता है। He was very kind to Hari Singh. वह हरि सिंह के प्रति बहुत दयालु था। इस तरह हम इसके बारे में इंट्रोडक्शन दे देंगे कि अनिल कौन था। और फिर नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे his kindness towards Hari Singh. Hari Singh के प्रति उसकी दयालुता। Hari Singh was alone. Hari Singh अकेला था। एंड अ नीडी पर्सन, और एक जरूरतमंद व्यक्ति था। नीडी मीन्स जरूरतमंद। Anil helped him in every way, और अनिल ने हर तरीके से उसकी सहायता की। इवन when Anil got, यहाँ तक कि जब अनिल ने जान लिया, got that Hari Singh had robbed him, कि हरि सिंह ने उसे लूटा था, उसकी उसके पैसे चोरी कर लिए थे, he did not say anything, तो उसने कुछ नहीं कहा to Hari Singh and kept him back in his room with a 50 rupee salary every month. और हरि सिंह को वापस रख लिया पचास रुपए सैलरी हर महीने देते हुए। तो इस तरह से अनिल ने हरि सिंह को माफ कर दिया था, उसने कोई उसको बुरा भला नहीं कहा और उल्टा पचास रुपए उसकी सैलरी रखते हुए उसे वापस काम पर रख लिया। As a teacher of Hari Singh, last heading लिखेंगे अनिल हरि सिंह के टीचर के रूप में, एक अध्यापक के रूप में। While living with Anil, Anil के साथ रहते हुए Hari Singh learned a lot of good things. Hari Singh ने बहुत सी अच्छी चीजें सीखी। Anil taught him cooking, Anil ने उसे खाना बनाना सिखाया। राइटिंग वर्ड्स, शब्दों को लिखना सिखाया। एडिंग नंबर्स, अंकों को जोड़ना सिखाया। एंड मैनी अदर थिंग्स, और भी दूसरी चीजें सिखाई। He even plan to teach him writing full sentences. यहाँ तक कि उसने प्लानिंग की थी, योजना बनाई थी कि वह उसे पूरे सेंटेंसेस लिखना टीच सिखाएगा। दस इस प्रकार Hari was realising the value of education in life. इस प्रकार हरि सिंह ने जीवन में शिक्षा के महत्व को समझ लिया था जब वह अनिल के साथ रह रहा था। और लास्ट पैराग्राफ में लिखेंगे दस इस प्रकार Anil plays a vital role for changing views of Hari Singh toward life. इस प्रकार अनिल ने एक इम्पॉर्टेंट रोल, एक वाइटल रोल निभाया हरि सिंह के जीवन के प्रति विचारों को बदलने में। जस्ट बिकॉज ऑफ अनिल, और केवल अनिल के कारण ही Hari Singh could change himself, Hari Singh अपने आप को बदल सका। From a thief to a gentleman, एक चोर से एक सज्जन व्यक्ति में। चोरी तो की थी उसने, लेकिन चोरी को तुरंत सुधार कर उसने उसके पैसे वापस रख दिए थे। स्टूडेंट्स, यहाँ पर ये फर्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन फिनिश होता है जिसमें हमने अनिल के कैरेक्टर को स्टडी किया। आगे अभी हम स्टडी करेंगे क्वेश्चन नंबर टू। और आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ यदि ये वीडियो आपको पसंद आई है, आपको ये आंसर समझ में आया है, तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। आपके सिलेबस का जो नया पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग वीडियोस अपलोड होती रहेंगी। आइए कंटिन्यू करते हैं क्वेश्चन नंबर टू हरि सिंह के कैरेक्टर से related. Question number two is character sketch of Hari Singh highlighting his love for getting on education.
हरि सिंह के चरित्र के बारे में वर्णन करना है, लेकिन उसमें हाईलाइट करना है उसका एजुकेशन, उसकी एजुकेशन को शुरू करना और उसका एजुकेशन के प्रति प्यार। आंसर में लिखेंगे Hari Singh is the main character of the story The Thief's Story. Hari Singh Thief's Story का मेन कैरेक्टर है। और हेडिंग लिखेंगे Hari Singh a clever thief. Hari Singh एक चालाक चोर। Hari Singh was a 15 years old boy. Hari Singh 15 वर्ष का एक लड़का था। Who was a thief, जो एक चोर था। Hari Singh was not his real name. Hari Singh उसका असली नाम, वास्तविक नाम नहीं था। He took people in his confidence. वह लोगों को अपने विश्वास में लेता था। एंड रॉब्ड हिम, और उन्हें लूट लेता था। सेकेंड हेडिंग लिखेंगे his meeting with Anil, उसकी मुलाकात अनिल के साथ। Hari Singh met Anil to win his confidence first. Hari Singh Anil से मिलते ही सबसे पहले उसका कॉन्फिडेंस, विश्वास जीतना चाहता था। And to rob him after, और बाद में उसे लूटना चाहता था। रॉब मीन्स लूट लेना। But while living with him, लेकिन उसके साथ रहते हुए, he learned a lot of good things, उसने बहुत सी अच्छी चीजों को सीखा। नेक्स्ट हेडिंग है हिज एजुकेशन विद अनिल, उसकी शिक्षा अनिल के साथ। Anil was an educated and nice man. Anil एक शिक्षित और अच्छा व्यक्ति था। He helped Hari Singh, उसने हरि सिंह की मदद की। And taught him many things, और उसे बहुत सारी चीजें सिखाई। एज कुकिंग, जैसे कि खाना बनाना, रीडिंग पढ़ना, राइटिंग लिखना, एंड काउंटिंग नंबर्स, नंबर्स को गिनना। और नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे his theft, उसका चोरी करना। As Hari Singh was a thief, क्योंकि हरि सिंह एक चोर था, he could not control himself, वह अपने ऊपर नियंत्रण, कंट्रोल नहीं कर सका। एंड रॉब्ड अनिल, और उसने अनिल को एक दिन लूट लिया, उसका पैसा चोरी कर लिया। लास्ट हेडिंग लिखेंगे his realisation and love for education, उसका रियलाइज करना सिचुएशन को कि उसने गलत किया और उसका प्यार एजुकेशन के प्रति।
While living with Anil, Anil के साथ रहते हुए Hari Singh got the value of education. Hari Singh ने शिक्षा के मूल्य को, शिक्षा के महत्व को समझा। एंड रियलाइज्ड, और ये एहसास किया दैट कि ही कैन गेट रेस्पेक्ट, कि वह इज्जत, सम्मान प्राप्त कर सकता है। And can earn much more, और कहीं ज्यादा कमा सकता है इफ ही इज एजुकेटेड, यदि वह शिक्षित है। तो शिक्षा के महत्व को ये समझ गया था कि वह चोरी करके कभी भी इतना नहीं अर्न कर सकता जितना कि पढ़ाई लिखाई करके वो अपनी इनकम बढ़ा सकता है और एक सम्मान की जिंदगी जी सकता है। ये रियलाइज उसने कर लिया था। दैट्स वाई, इसीलिए he came back to Anil again, वह दोबारा अनिल के पास वापस आ गया। And kept his money back, और उसका पैसा वापस रख दिया अंडर हिज मैट्रेस, उसके गद्दे के नीचे। दिस वॉज अनिल, और यह अनिल ही था who change Hari Singh views towards life, जिसने हरि सिंह के जीवन के प्रति विचारों को बदल दिया था। स्टूडेंट्स, यहाँ आपके ये दो इम्पॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन फिनिश होते हैं। आई होप ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रही होगी। तो प्लीज़ वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.